Hi Dosto, this is Shailesh. मैं SSC games में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज की तारीख है 17 नवंबर और आज इस वीडियो में हम आज की मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर्स देखेंगे, जो हमारे Exam जैसे bank, railway, SSC and many other one day exam में बहुत ही हेल्पफुल होंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए अभी देखते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, किसे प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों अपना इसका ऑप्शन है सी, अभी सदत रहमान को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों ये बांग्लादेश के रहने वाले हैं और दोस्तों ये पुरस्कार किड्स राइट्स के द्वारा दिया गया जा, दिया जाता है, जो कि नीदरलैंड की एक संस्था है। ठीक है दोस्तों, आइए देख लेते हैं बांग्लादेश के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों बांग्लादेश की पीएम है शेख हसीना और यहाँ की कैपिटल है ढाका और यहाँ की करेंसी है बांग्लादेशी टका। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इसका एम क्या है इस पुरस्कार को देने का? इसका एम है दोस्तों promote children's right and better the situation of vulnerable childrens. और दोस्तों ये पुरस्कार मलाला यूसुफजई के द्वारा दिया गया है। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं दोस्तों आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन से देश ने अपना गोल्डन वीज़ा सिस्टम को बढ़ाया है? तो इसका ऑप्शन है दोस्तों ए, अभी यूएई ने अपने गोल्डन वीज़ा सिस्टम को बढ़ा के 10 साल कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, आइए देख लेते हैं यूएई के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन। दोस्तों यूएई के प्रेसिडेंट है खलीफा बिन जायद अल नहयान और यहाँ की कैपिटल है अबू धाबी और दोस्तों यहाँ की करेंसी है यूएई दिरहम। और अभी हाल ही में यूएई ने होप मार्स मिशन को लॉन्च किया था। और दोस्तों यूएई का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड अरब इमिराट्स। आइए देखते हैं दोस्तों आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवंबर 2020 में पीएम मोदी ने जैनाचार्य श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी महाराज की जयंती मनाने के लिए शांति की प्रतिमा का अनावरण किया। तो ये अभी इनकी कौन सी एनिवर्सरी है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है डी, ये अभी इनकी वन फिफ्टी वन एनिवर्सरी है। आइए देखते हैं दोस्तों आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हर साल राष्ट्रीय प्रेस दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है डी, ये हर साल 16 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अभी देख लेते हैं इसके अदर ऑप्शन को भी। इसका फर्स्ट ऑप्शन है दोस्तों ग्यारह नवंबर। ग्यारह नवंबर को भी हमने हाल ही में world science day for peace and development को मनाया। दूसरा ऑप्शन है दोस्तों दस नवंबर। दस नवंबर को दोस्तों नेशनल एजुकेशन डे होता है। थर्ड ऑप्शन है दोस्तों तेरह नवंबर। तेरह नवंबर को दोस्तों नेशनल आयुर्वेदा डे मनाया गया। और दोस्तों सोलह नवंबर को एक और डे मनाया जाता है, उसे कहा जाता है इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस। देखते हैं दोस्तों आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रामसर साइट में केतन झील को जोड़ा गया है, ये कौन से राज्य में है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है अपना डी, ये अपने उत्तर प्रदेश में है। और दोस्तों ये रामसर साइट जो अपना है, इसमें जोड़ने का उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य होता है दोस्तों डेवलप करना, मेंटेन करना और conservation of biological bio sorry global biological diversity को कंजर्व करना। ठीक है दोस्तों, और उत्तर प्रदेश के बारे में बात हुई तो देख लेते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन। उत्तर प्रदेश के सीएम का नाम है दोस्तों योगी आदित्यनाथ। यहाँ के सॉरी दोस्तों, यहाँ के गवर्नर का नाम है आनंदीबेन पटेल और यहाँ की जो कैपिटल है दोस्तों वो है लखनऊ। और उत्तर प्रदेश में एक नेशनल पार्क पाया जाता है जिसका नाम दुधवा नेशनल पार्क है। तो ये रहे दोस्तों उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। आइए देखते हैं आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आईआरसीटीसी भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा का आयोजन करेगा, इसका थीम क्या है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है सी, इसका थीम है सो इंडिया टू इंडियंस। और दोस्तों अभी बात हुई आईआरसीटीसी की, तो आइए देख लेते हैं आईआरसीटी की स्थापना कब हुई थी। इसकी स्थापना दोस्तों 27 सितंबर 1999 को की गई है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो अपना नई दिल्ली में है। आइए देखते हैं आज का अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे एआई और डेटा एनालिटिक्स में उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए किस संस्थान के साथ सहयोग किया गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है सी, ये अपने Indian school of business Hyderabad के साथ सहयोग किया गया है। ठीक है दोस्तों, और इंडियन रेलवे की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? ये हुई थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट रेलवे जो है वो चली थी वो मुंबई से थाने के बीच में चली थी और रेलवे के अभी एमडी और सीईओ वीके यादव हैं। आइए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुर्की के इस्तांबुल पार्क में तुर्की ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीता? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है सी, ये लुइस हैमिल्टन ने जीता। और दोस्तों ये मर्सिडीज कार चलाते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये ब्रिटेन के रहने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, अभी ब्रिटेन की बात हुई तो आइए देख लेते हैं ब्रिटेन के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन। वहाँ के पीएम का नाम है बोरिस जॉनसन और वहाँ की करेंसी है दोस्तों पाउंड और यूरो भी चलती है। और दोस्तों ब्रिटिश की कैपिटल है लंदन। ठीक है दोस्तों, और अभी हाल ही में इन्होंने तुर्की की ग्रैंड प्रिक्स को जीता। आइए देख लेते हैं तुर्की बा, के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन। तुर्की के प्रेसिडेंट का नाम है दोस्तों रिसब तैयब एर्दोगन और यहाँ की कैपिटल है इस्तांबुल और यहाँ की करेंसी है दोस्तों टर्किश लीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का अपना, ब्रिक्स विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार मंत्री परिषद बैठक किस संस्करण का आयोजन वर्चुअली की गई है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है ए, अभी इसका एट्थ संस्करण का आयोजन किया गया है। तो दोस्तों और इसका चेयरमैन कौन है? दोस्तों इस साल जो भी ब्रिक्स का सम्मेलन हो रहा है उसका चेयरमैन रशियन फेडरेशन ही कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अभी रसिया की बात हुई तो आइए देख लेते हैं रसिया के बारे में कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन। रसिया की कैपिटल है दोस्तों मास्को, यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम है व्लादिमीर पुतिन और यहाँ की करेंसी चलती है रशियन रूबल। और दोस्तों अभी जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ साइंस टेक एंड इनोवेशन का, इसमें इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया? तो दोस्तों इसमें अपने science and tech minister Harshvardhan ji ने पार्टिसिपेट किया। और दोस्तों ब्रिक्स की जो स्थापना है वो 2009 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है। ठीक है दोस्तों, ये रहे आज के अपने important current affairs and thank you for watching. और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप इस चैनल को पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you.